नमस्कार, capital TV का खास शो राहुल का अग्निपथ देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। लोकसभा चुनाव के पहले चरण में 21 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की 102 सीटों पर आज वोटिंग हुई। वोटिंग से पहले rahul gandhi ने लोगों से वोटिंग को लेकर खास अपील की, नफरत को हराकर मोहब्बत की दुकान खोलने का जिक्र किया। तो rahul gandhi की अपील में कितना दम नजर आया वो बताएंगे आपको, पर आज Pm Modi ने अमरोहा से rahul gandhi का दम निकाल दिया। दरअसल आज Pm Modi चुनाव प्रचार के लिए अमरोहा पहुंचे थे और मंच से rahul gandhi पर पीएम ने जमकर प्रहार किया। पीएम ने राहुल अखिलेश की जोड़ी पर कड़ा प्रहार करते हुए कहा कि प्रदेश में रिजेक्ट हो चुकी दो शहजादों की जोड़ी घूम रही है, उनकी फिल्म शूटिंग चल रही है, वो हमारी आस्था से खिलवाड़ कर रहे हैं। साथ ही पीएम ने rahul gandhi पर द्वारका में पानी के भीतर उनकी पूजा का मजाक उड़ाने के लिए निशाना साधा और दावा किया कि कांग्रेस के शहजादा ने वोट बैंक की राजनीति के लिए पवित्र स्थल पर उनकी पूजा का मजाक उड़ाया। तो चुनाव के दिन Pm Modi का rahul gandhi पर तगड़ा प्रहार की चर्चा करेंगे। साथ ही rahul gandhi ने क्यों पिनराई विजयन को जेल भेजने की बात कही है, इस पर भी चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तो कार्यक्रम की शुरुआत करें तो सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि कैसे rahul gandhi ने लोगों से वोटिंग को लेकर खास अपील की। rahul gandhi ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट करके लिखा कि आज पहले चरण का मतदान है, याद रहे आपका एक एक वोट भारत के लोकतंत्र और आने वाली पीढ़ियों का भविष्य तय करने जा रहा है, इसलिए बाहर निकलिए और पिछले 10 साल में देश की आत्मा को दिए गए जख्मों पर अपने वोट का मरहम लगाकर लोकतंत्र को मजबूत कीजिए, नफरत को हराकर खोल दीजिए हर कोने में मोहब्बत की दुकान। ये rahul gandhi की कैसी अपील है?
ये अपील यही है जिसके कारण तेलंगाना में कांग्रेस का ही एक कारपोरेटर, एक कारपोरेटर है कांग्रेस का, और उसकी हिम्मत इतनी नहीं हो रही है कि अपनी बेटी का शव देखकर भी वो ये बता सके कि इसे मारने वाला फयाज है। ये स्थिति है rahul gandhi की। rahul gandhi तेलंगाना में जो सरकार बनी है कांग्रेस की, वहां पर किस तरीके से मुस्लिम appeasement कर रहे हैं कि इनके पार्टी के एक नेता कारपोरेटर है और उसकी बेटी को चाकू से गोद गोद कर मारता है और मारने वाला लड़के का नाम फयाज है और वो डर डर के बोल रहा है कि नहीं नहीं, ये जो लड़का है वो गैर जाति का है, दूसरी जाति का है। वो ये भी नहीं बता सकता दूसरे धर्म का है, बल्कि वो जाति की बात करता है, क्योंकि rahul gandhi ने कांग्रेस के अंदर ऐसी दहशत पैदा करके रखी है कि अगर कोई मुसलमानों के खिलाफ बोले, चाहे मुसलमान उसके खिलाफ जो भी काम कर दे, अगर उसके घर को जला दे, उसकी बहू बेटियों की इज्जत के साथ खिलवाड़ करे, लेकिन फिर भी तुम ये नहीं कहोगे कि ये मुसलमान ने किया, किसी मुसलमान लड़के ने किया या मुसलमान भीड़ ने किया, ये नहीं कह सकते। तुम उसको ढकने की कोशिश करो। ये कांग्रेस के अंदर चल रहा है। और rahul gandhi कहता है कि मोहब्बत की दुकान लगाने के लिए हर कोने में मोहब्बत की दुकान खड़ी करो और उसके लिए वोटिंग करो। वोटिंग तो किया, तेलंगाना में भी तुम्हारी पार्टी के लिए वोटिंग किया, और हो क्या रहा है, नतीजा क्या निकल रहा है? क्योंकि उन लोगों के बात जिसको बोल रहे थे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री मोदी ने क्या कहा कि ये टारगेट इसलिए किया जा रहा था हमारी पूजा को लेकर कि वोट बैंक इनका सुरक्षित रहे। अब वोट बैंक कौन सा है जो सुरक्षित रह सकता है, जबकि पूजा की बात हो रही है, द्वारिकाधीश की पूजा की बात हो रही है, तो वहां पर उनका विरोध करने वाला कौन है? यहां पर विरोध करने वाला तो एक ही समुदाय है और वो है ये जिहादी तत्व, ये मुसलमान यहां का, और rahul gandhi उसी के लिए मोहब्बत की दुकान चलाता है। Pm Modi ने साफ तौर पर कह दिया कि तुम्हारी वोट बैंक की राजनीति यही है कि सनातन धर्म का विरोध करो, सनातन धर्म को खत्म करने की बात करने वाले के साथ खड़े हो, उसको अपना भाई बनाओ, और जो हमारे धर्म के खिलाफ साजिश करने वाला वर्ग है तुम उसके तुष्टिकरण के लिए हदें पार कर दो, जैसा तेलंगाना में देखने को मिल रहा है, जैसा कर्नाटक में देखने को मिल रहा है। कर्नाटक में इसी की सरकार है। बम ब्लास्ट करने वाला कहीं हर हर महादेव करता हुआ आया था, ये जो पकड़ा गया ये वहां से निकला और इसको उत्तर प्रदेश नहीं मिला, इसको कोई भारतीय जनता पार्टी शासित राज्य कर्नाटक से निकल के वो जा सकता था महाराष्ट्र में, मुंबई में छिप सकता था, वो तो बड़ा शहर है, लेकिन वो ममता बनर्जी के यहां गया क्योंकि वहां छिपने की अच्छी जगह है। वो जानता है कि वहां की पुलिस अगर इंफॉर्मेशन मिले भी तो उसे भागने के लिए कहेगा, उसे गिरफ्तार नहीं करेगा। ये तो शुक्र है कि यहां पर केंद्रीय एजेंसियां हैं, एनआईए पूरी तरीके से एक्टिव है इन मामलों में, और एनआईए की टीम वहां जाकर पकड़ के लाई है। ये तो सरकार कर्नाटक में भी इन्हीं की है, मोहब्बत की दुकान खुल रही है हर जगह। ये जो ब्लास्ट हो रहे हैं वो भी मोहब्बत की दुकान ही है, ये मुसलमानों का तांडव है वो भी मोहब्बत की दुकान ही है। कभी rahul gandhi ने नहीं कहा कि कन्हैया लाल के गला रेत कर हत्या कर दी गई, ये बहुत गलत बात है। कभी rahul gandhi ने नहीं कहा कि ये जो ईद के समय नमाज पढ़ने के समय में ये लोग फ्री फिलिस्तीन के नारे लगा रहे थे, पोस्टर लगा रहे थे, ये गलत है। ये कभी इन लोगों ने नहीं कहा कि मस्जिद से निकलते हुए अल्लाह अकबर का नारा लगाते हुए ये हिंदू मोहल्लों में हंगामा खड़ा करता है, हुड़दंगाई करता है। कभी इसने नहीं कहा। कभी ये नहीं कहा कि हैदराबाद के अंदर ओवैसी जैसा गुंडा हिंदू बहु बेटियों के साथ क्या गलत कर रहा है, उसके लोग कैसे परेशान कर रहे हैं उन लोगों को, केरल से चुनाव लड़ रहा है, केरल में कभी इसने नहीं कहा कि किस तरीके से केवल हिंदू नहीं बल्कि क्रिश्चियन भी इन लोगों से प्रभावित है, जहां से लव जिहाद की बात आ रही है। सिर्फ लव जिहाद नहीं, वहां तो कितने लोगों की हत्या कर दी गई, निर्मम हाथ काट दिए गए। अभी भी वो घूम रहा है कटा हुआ हाथ लेकर प्रोफेसर, जिसने एक टिप्पणी की और उसके बाद उसके घर पर जाकर उसका हाथ काट दिया गया। rahul gandhi ने कभी यह बात नहीं कही। ये मोहब्बत की दुकान खोलेगा और मोहब्बत की दुकान खोलने के लिए दिल्ली में आया। क्या rahul gandhi ने एक भी टिप्पणी की कि मुर्शिदाबाद में रामनवमी के शोभा यात्रा के दौरान जिस तरीके से पथराव किया गया, बीस-बीस लोग घायल हो गए, कुछ महिलाएं घायल थी और वो हस-, अस्पताल में इलाज करवा रही है। ये rahul gandhi ने कहा कभी इस पर टिप्पणी की? इसलिए Pm Modi ने टारगेट किया।
जी, Pm Modi ने तो कई बड़े-बड़े प्रहार आज किए हैं।
बिल्कुल, और उसमें सबसे बड़ी बात यही रही, ये तो राजनीतिक बात है कि ये रिलॉन्च करने की कोशिश करते हैं, राहुल यान कभी रिलॉन्च नहीं हो सकता। ये भी राजनीतिक टिप्पणी है कि ये दो शाहजादे, दोनों शाहजादा ही है, दोनों राजकुमारी है, एक मुलायम सिंह यादव का बेटा, जो मुलायम सिंह यादव का बेटा होने के कारण मुख्यमंत्री बना, यहां तक कि अपने नेतृत्व में उसने एक भी चुनाव नहीं जीता। जो 2012 का चुनाव जीता गया था Samajwadi Party में, उस समय चेहरा अखिलेश यादव नहीं था, उस समय मुलायम सिंह यादव के नाम पर चुनाव जीता गया और इसलिए अखिलेश यादव, मुलायम सिंह यादव और शिवपाल यादव, ये तीनों के बीच जो झगड़ा था उसकी वजह यही थी कि शिवपाल यादव चाहते थे कि आप अगर रिटायरमेंट चाहते हो तो कम से कम एक बार हमें तो मौका दो, 20 सालों से हम इंतजार कर रहे हैं, वो भी भाई था। लेकिन पुत्र मोह में फंसकर मुलायम सिंह यादव ने क्या किया, अखिलेश यादव को सीएम बना दिया और अखिलेश यादव ने बाप चाचा दोनों को वही हश्र उसका किया जो औरंगजेब ने किया था। ये जो जिहादी मानसिकता वाले लोगों के साथ रहते हुए संस्कार भी इन लोगों के पास वही हो गया है। और rahul gandhi भी शाहजादा, जो कि गांधी नेहरू खानदान के ये चश्मे चिराग बने हुए हैं, कब बुझ जाएंगे पता नहीं, लेकिन फिर भी अभी तक तो जो भी इनके पास है वो इनके खानदान के कारण है। इसकी अपनी उपलब्धि क्या है? पढ़ाई लिखाई करके आया तो उसके बाद एक बिजनेस स्टार्टअप शुरू किया, वो भी चल नहीं पाया। उसके बाद राजनीति में आ गया कि भाई हमारे बाप दादाओं ने एक छोड़ के गए, प्रधानमंत्री तो कभी बन ही जाएंगे। इस बात के लिए इन लोगों के मन में विचार नहीं हो रहा था कि मनमोहन सिंह के बाद एक ऐसा नेता करिश्माई आ जाएगा जिसके पास हमारे लिए कोई स्पेस ही नहीं रहेगा उसके बाद। और यही लाचारी है जो rahul gandhi के फ्रस्ट्रेशन का कारण बना हुआ है। और Pm Modi ने जो बातें कही है उसके बाद वोटिंग के दिन अचानक से ये rahul gandhi का छिछोरा मैसेज जो है वो पूरी तरीके से आधारहीन हो गया। इसे पढ़ने वाले कांग्रेस के लोग भी जो हैं वो कांग्रेस को वोट देने वाले नहीं हैं,
मतलब वोटिंग के दिन ही rahul gandhi की बेइज्जती हो गई। खैर, पिनराई विजयन जो विपक्षी गठबंधन के सहयोगी भी हैं, लेकिन उनको rahul gandhi क्यों जेल भेजना चाहते हैं?
क्योंकि पिनराई विजयन ने rahul gandhi को चैलेंज कर दिया है। केरल में वामपंथियों के साथ इसका गठबंधन तो है नहीं। परेशानी यह है कि rahul gandhi इस बार सोच रहा है कि जो पिछली बार जो हमें बावन तिरपन सीटें मिली थी उसमें सबसे बड़ी भूमिका तो केरल की रही। अब इस बार केरल में वो सीटें नहीं मिलने वाली हैं, क्योंकि केरल में ऐसे भी बिल्कुल अल्टरनेट चलता है, एक बार वामपंथी गठबंधन, दूसरी बार कांग्रेस के गठबंधन। एलडीएफ और यूडीएफ के बीच एक बार उसकी जीत, एक बार इसकी जीत होती रही है, लेकिन पिनराई विजयन ने इसको ब्रेक किया। अब इस बार वहां पर दोनों के बीच लोकसभा में गठबंधन तो है नहीं, दोनों एक दूसरे के खिलाफ हैं, और साथ ही खिलाफ होने के बाद एक बड़ा जो हमला किया है पिनराई विजयन ने, ये पूरे एलडीएफ गठबंधन ने, कि rahul gandhi के खिलाफ ही एनी रजा को खड़ा कर दिया। अब rahul gandhi परेशान है कि वायनाड से भी भगाए जा सकते हैं। अब केसी वेणुगोपाल जैसे नेता जो कि पिछले 20 सालों से कभी कोई चुनाव नहीं लड़ा, पहले विधानसभा का चुनाव लड़ा था, 3 बार विधायक बना था, अल्पुझा से जाकर चुनाव लड़वा रहा है कि देखो किसी तरह इज्जत बचाओ, 2 4 5 सीटें तो आ जानी चाहिए। और इसीलिए अब इतना फ्रस्ट्रेटेड हो गया है, बौखलाहट है कि पिनराई विजयन को जेल भेजो। नहीं, जेल भेजने का मतलब यह है कि भारतीय जनता पार्टी के साथ पिनराई विजयन की सेटिंग है। जो पिनराई विजयन कांग्रेस के इशारे पर यहां सुप्रीम कोर्ट में चार-चार केस लड़ा रहा, लड़ रहा है केंद्र सरकार के खिलाफ, वामपंथी पार्टियों के खिलाफ Pm Modi ने जितनी बात बोली है उतना rahul gandhi की औकात नहीं है कि पूरे अपने जिंदगी में बोल सके, क्योंकि वो पूरे वामपंथियों से घिरा हुआ है। लेकिन फिर भी ये सेटिंग की बात करेंगे। उसी तरह से ओवैसी को बी टीम कहता था, आज ओवैसी किसकी बी टीम है सामने दिख रहा है, क्योंकि अब तो ओवैसी ने साफ कर दिया कि तुम मेरी सहयोग करो, मेरे साथ रहो और हम तुम्हारे साथ रहते हैं अनऑफिशियली। गठबंधन में तो है नहीं, गठबंधन में रखने का मतलब है कि नॉर्थ इंडिया में कोई भी वोट जो हिंदू है वो rahul gandhi की पार्टी को देगा नहीं, तो इसलिए वहां पर डर के यहां पर अब बिहार में, उत्तर प्रदेश में ओवैसी कांग्रेस के खिलाफ उम्मीदवार नहीं खड़ा करेगा, वहां पर यह सहायता करेगा ओवैसी की। ये सारे लोगों का जो गठजोड़ है, चोर लुटेरों का गठबंधन है, इसको Pm Modi ने एक साथ निपटाया है और सारे लोग मिलकर भी उसी तरीके से शिकार नहीं कर सकते जैसे जंगल में जो कहावत है, ये 10 20 50 100 200 भेड़ मिल जाए, भेड़िए मिल जाए तो शेर का शिकार नहीं कर सकता। ये चोर लुटेरों का गैंग है और ऐसे लोगों के लिए यही है कि एक दूसरे के ऊपर लांछन लगाए, झगड़ा करे और जेल भेजने की तैयारी करे। क्योंकि rahul gandhi ने क्या कहा? rahul gandhi ने कहा दो दो सीएम को तो जेल भेज दिया, इसे क्यों नहीं भेज रहे? अब तो सोचना चाहिए कल्पना सोरेन और सुनीता केजरीवाल को कि rahul gandhi हमारे साथ मंच पर तो रहता है, लेकिन बाहर में इनडायरेक्टली यही कह रहा है दो सीएम को जेल भेजे वो सही किए, क्योंकि तुम तुलना किससे कर रहे हो? दो सीएम को जेल भेज दिए, पिनराई विजयन को भी जेल भेजो क्योंकि तुम्हारी सेटिंग है। मतलब दो सीएम और वो तीसरा सीएम, ये सारे करप्ट हैं, सारे करप्ट नेताओं को जेल भेजो क्योंकि अपने सीएम की बात तो कर नहीं रहा। तो इसका मतलब है कि अब इसका जवाब तो कल्पना सोरेन को देना चाहिए जिसके साथ गठबंधन करके वहां बैठी है। इसका जवाब तो सुनीता केजरीवाल को देना चाहिए कि मेरे पति के जेल जाने से तुम्हें खुशी हो रही है या दुख हो रहा है, या एक घड़ियाली आंसू बहाते हो रहा ये रामलीला मैदान में आकर। अब ये इंडी अलायंस के अंदर ही इस चुनाव के बीच, अभी तो प्रथम चरण का हुआ है, इस बीच ऐसी स्थिति आ जाएगी कि अंतिम चरण के चुनाव से पहले ही ये बीच-बीच में जहां-जहां जितनी सीटों पर चुनाव होगा ये आपस में लड़ कर निपट जाएंगे। Pm Modi ने इस बात का संकेत दे दिया है।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो rahul gandhi पर Pm Modi ने कड़ा प्रहार किया है, तो वहीं rahul gandhi ने अपने विपक्षी गठबंधन के सहयोगी पिनरई विजयन पर जमकर निशाना साधा। rahul gandhi ने पूछा कि बीजेपी मुख्यमंत्री पिनरई विजयन पर हमला क्यों नहीं कर रहा है। rahul gandhi के इस बात पर आश्चर्य जताया है कि ईडी ने अब तक केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन से पूछताछ क्यों नहीं की है, जबकि दो दो सीएम जेल में है। राहुल के इस बयान को लेकर अब बवाल बढ़ता जा रहा है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।